ओके सो हे गाईज वेलकम बैक टो माईड़ी चानल टेकनिकल सेलिग दोस्तो आज के वीडियो में हम जानेंगे ट्रेन में कितने तरह के बेटिंग लिस्ट होते है और सबसे पहले कौन सी बेटिंग लिस्ट कन्फरम होता है लेकिन आगे बढ़ने से पहले अभी तक वीडियो लोगों दाला जाता है जिनकी टिकर कन्फरम नहीं हो पाती है बेटिंग लिस्ट में जाने का मतलब है कि अगर किसी कन्फरम टिकट वाले यातरी ने अपनी यातरा रद की है तो आपको उसके सीथ दे जाएगी हलांकि ये इतना आसान नहीं होता बेटिंग लिस्ट भी की तरह की होती है आज हम उन्हीं अलग-अलग बेटिंग लिस्ट के बारे में आपको बताएंगे जी एन डबलु एल इसका मतलब है जेनरल बेटिंग लिस्ट अगर कोई कन्फरम यातरी अपनी टिकट कैंसिल करेगा तो आपको उसकी सीथ अलोट कर जी जाएगी टी क्यू डबलु एल कहा जाता है इस टिकट में कन्फरम होने के चांसेस बहुत कम होते हैं पी की डबलु एल इसका मतलब है पुल्ड कोटा बेटिंग लिस्ट या वेट लिस्ट जनरल से अलग होती है इसमें उन यात्रियों को डाला जाता है जो सुरवाती और अंतिमे स्टेशन के बीच चटने उतरने वाले होते हैं मरसल डिली से पटना जा रही ट्रेन में रैली से ट्रेन पकर कर बनारस या मुगल सराय में उतरने वाले इसके बाद आर एल डबलु एल रिमोर्ट लोकेशन बेटिंग लिस्ट छोटे शोटे स्टेशन का ट्रेन में सीट का कोटा होना द जो किसी खास एस्टेशन के लिए हो उसे road side waiting list कहा जाता है मर्सल केवल नई दिली एस्टेशन के लिए ही बेट लिस्ट को RSWL कहा जाता है इसके अलावा भी दो तरह के टीकते यातरी को भी दी जाती है जीस मेंसे इन मेंसे एक आरेसी इसका मतलब रिजवेशन उंगेश्ट कैंसिलेशन इसमें एक ही सीट को दो आरेसी टिकट वाले लोगों को दिया जाता है जैसे ही कोई confirm ticket cancel होता है सबसे पहले इन ही लोगों को ticket confirm की जाती है और पूरी seat देजी जाती है इसके अलावा है CNF हालंकि एट ticket का type नहीं है बलकि आपका ticket पर update है इसका मतलब होता है कि आपकी ticket confirm हो चुकी है और चार्ट बनते समय seat alert की जाएगी ट्रेन के चार्ट उसके परस्ताब के समय सके करीब 4 घंटे पहले तयार हो जाता है तो दो मीद करता हूँ आप लोग समझ गये होंगे आखिर में railway कितने परकार का बेटिंग लिस्ट एलोट किया जाते है और कौन सा बेटिंग लिस्ट पहले confirm होता है तो बस आज के वीडियो बस इतना वीडियो फसंदर लाइक करना चैनल पे नए है तो सब्सक्राइब करना तो दोस्तों मिलते किसे और नक्स वीडियो में